आप देख रहे हैं मैं आपके साथ सागर मिश्रा नियूज इंडिया की टीम आप पहुचिए भारत और पाकिस्तान के बॉर्डर पर हाँ वही बॉर्डर जहां पर हर पल हमारे देश के जवान 24 गंटे हमारी और आपके सुरक्षा के खातर मुस्तैद रहते हैं लेकिन आज हम रक्षा बंधन के पावन पर उपर अपने देश की जवानों की बीचा पहुचे हैं ये वही जवान जो हमारी आपके हिफाज़त के खाते रातो रात ये नींद भी नहीं लेते लेकिन हर पल इनकी मुस्तैदी बॉर्डर पर आप देखते हैं वो कहते हैं ना कि बहन और भाई का प्यार कभी कम नहीं होता वो चाहे जितनी भी धूर क्यों नहों गम नहीं होता अक्सर हमने देखा है कि रिष्टों के डोर दूरियों से फीके पड़ जाते हैं मगर ये ऐसा प्यार है जो कभी कम नहीं होता ये रक्षाबंधन का पावन पर वही है क्योंकि यहाँ पर हम एक जुटता देखेंगे हिंदो, मुस्लिम, सीखी, साइज, सब हैं भाई-भाई वो एक जुटता, वो प्यार, वो एक टा, वो ताकत जो हमें भी हम्मत देती है और हमारे देश के रणबांकुरों को भी आज रक्षाबंधन के पावन पर वह पर हम अपने देश के जवानों के बीच ही हैं और कुछ बहने भी हैं, हमारे देश के जवान भी हैं, भाई भी हैं इस रक्षा बंधन के पावन पर पर कैसे उन तक राखियां पहुझती हैं कैसे इस सीमा पर वो राखी मनाते हैं ये सारी चीज़ें हमा जानेंगे आज के दिन और ये लाइव आज टीबी चैनल पर राखी भी बांधेंगी अपने देश के जवानों को और बताएंगी कि आख है उनकी ताकत है हिम्मत है और हमारे तमाम जो अधिकारियें वो भी इने हिम्मत देते हैं इन परिसितियों में इन हालात में क्या नहीं है आपको बहुत-बहुत स्वागत है नियुद्टिया मेरा नाम है सावित्री मैं जहरकन के रहने वाले हूं पर यहां पर अभी रखी हैं फिर पॉद्र पे भी टाइनत होना पड़ता है 24 गंटे फिर क्योंकि हमारी सारे जो अभी बाई गार्ल पे है वो लोग तो नेंद आराम से सोचे हैं इसलिए हम 24 गंटे यहां पर कड़े रहे हैं मैं भी एक तरह से आपका भाई हूं मुझे भी नीन अच्छी है हमारी ह भर पे है तो ओं लोग अराम से नेंद दे सकने हैं वैसे चाहिए तापमान माइनस में क्यों न पहुँच जाए चाहिए तापमान पचाश डिग्री ही क्यों न पहुच जाये लेकिन इनको एसी की ज़रुरूत नहीं पढ़ती इनको हीटर की आवशकता नहीं पढ़ती उस तरह से हम देख रहे हैं कि आप लोगों की चहरे पर मुस्कान मतलब कि घर से दूर बे यह आप लोगों की मतलब की ताकत को देखकर हम सब की हिम्मत बढ़ाता और कहता है कि पूरा देश आपके साथ हमेशा खड़ा रहा है क्योंकि आप भी खड़ी रहे हैं जी सर जी सर, हमें ये रक्षामंदन का त्योहार इदर मना के अच्छा लग रहा है, हम घर से दूर है, मैं जैसे राजस्तान भी कानेर से हूँ, पर इदर अपने बाईयों को राकी बांद के मुझे अच्छा लग रहा है, ऐसे फिल नहीं हो रहा कि मैं घर नहीं गई, राकी हमारा परिवार है, सबसे पहले देश की रक्षा है हमारे लिए, इसलिए इदर इराक की रक्षा मंदन होना। इनकी दूरी भी बहुत कम है, इन विपरीत परिषित्यों में हालातों में इनके हमेतक पहलाते नहीं हैं, इनके कदम कभी डगमघाते नहीं है, क्योंकि इनके साथ इनकी बेहन का ताहरा है, प्यार है और सब कुछ इन्हें और भी ज्यादा है challenge favored, हम जो हैं, बाटर 20 गंट मिजर्च कुछ इसके दोरान हमें जो हैं बाड़ों से मनाते हैं और जी हमारा गर भी यहीं हमसे वावी देतेशंगे मैं हुझे लिए सारी खुश्यां को इसकी और मश्यूलब कि अगर कभी यादा आती है घरटी तो देखा आपने जिस्टीज का मैं जिक्र कि यही हमारा परिवार है आपको हमको घर की आदा आती होगी हम आप घर को लेकर एमोशनल हो जाते हैं लेकिन इनको पता है कि इनकी हिम्मत वहां पर तूट जाएगी अगर इसको यह अपना परिवार नहीं मानेंगे तो तो तमाम बेहनों को भी आप देख रहे हैं आपसे कुछ देर के बाद देखिए राखी बांदने का कारिक्टरम भी शुरू होगा यह भी बेहन हैं अपनी ही बेहन हैं इनको अम अलग नहीं समझते हैं और देखो गर की या तो आती है लेकिन अमारे लिए देश से वासब से पहले हैं तो बहुत अच्छा लग रहा हैं इनके बीच में रहे के यह लोग राखी बांद रही हैं जो बेहनों ने राखी वेज के लिए सर बने हैं और देश के लिए लड़ेंगे देश को नती के ओड़े जाएंगे और सीमा पे हमारे गुसबख्वेटियों को मार गिराने की हमारी जजवा को क्याम रखेंगे सर सर का ईधली गोली आखरी दम तक लड़टे रहेंगे जहां दिन घर रहने से हमको लगता है कब जाएंगे डूटी जाइन करेंगे यही हमारा सबसे ज़्याद बड़ा घर है एक देखिये जिस तरह से हम जिक्र कर रहे हैं कि वचन है यही हमारा कि हमारा वतन हिफाज़ाद रहा है हम लोग सुरक्षित रहे हैं जो लोग घर पर बैटके इस टीवी प्रोग्राम को देखेंगे वो आपके साहस को, आपके आदम में परिचर को, आपकी बहुदरी को देखकर वाकई में सलाम करेंगे कि जो मैं यहाँ पर कर रहा हूं जिस तरह से आप लोग यहाँ पर बातचीत कर रहे हैं क्या कहना चाहेंगे घर परिवार के लिए और देश के लिए नमस्कार सर पहले हैं मैं अमन्दीपकौर पंजाब से हूं हैपी रक्षा बंदन सरह हमें अच्छा लग रहा है इदर अप ि क्या है कि एक गुरू जो होता है रही अच्छे मार्णों पर लेकर जाता है रही हमत देता है तो नहीं हमत देते हैं थाया है सब्सक्राइब मेरे नाम संजे चौहान एनरजी पुष्टर काम करते हैं लोगों में किस तरह से आप लोगों को न डिगना है न रुखना है चलते रहना है आपने देखी लिया होगा हमारे जवानों में महिला प्रेटियों में कितना जज़बा है और आज रक्षा बंदन का जो यह तेवार ह इन्होंने मनाया है अपने घर परिवार से दूर रहकर और यहां पर अपने महिला कानमिकों ने जैसे अपने भाईयों के पुरुष भाईयों के राखी बंदी है और यह एक देश को संदेश दिया है कि जब तक BSF सरद पर डटी है तब तक देश जो है सुरक्षित हातों मे है कोई देश इस देश का बाल भी बाका नहीं कर सकता तो रक्षा बंधन का यह पर्वयसे में किस तरह से हमारी बहने भाईयों को राखी बादेंगी बॉर्डर पर क्योंकि यहां पर ड्यूटी भी करने हर एक तिवहार भी मनाना है चाहे कैसे भी मौसम हो कैसे भी हालात हो कैसे भी दिन हो तो चलिए कारेक्रम की शुरुवात अब करते हैं तो ये थी बॉर्डर वाली राखे यानि की सुरक्षा बंधन ये वही बंधन जो हमारे देश के जवानों को एक ताकत देगा एक नई उर्जा देगा जो उन्हें हिफाज़त रखेगा हमेशा जिस तरह से लगतार रखते आया तो फिलाल आज के लिए बस इतना है लेकिन आप देखते रहे न्यूज इंडिया और इनके ताकत और साहस और इनके इस तरह से उर्जा को आप भी प्रडाम करिए सलाम करिए जिस तरह से न्यूज इंडिया करता है हर एक हालातों में जिस तरह से मुस्तैद रहते हैं हमारी और आपके सुरक्षा के खादर वो कहते ना कि शेर के पंजो से कोई जागीर छीन ले शेर के पंजो से कोई जागीर छीन ले श्रिकारिक यहां से कोई शमसीर छीन लें लेकिन जब तक खून है हमारे इन जवानों की रगों में क्या मजाल है कि दुश्मन आख उठा कर भी देख लें फिलाल आज के लिए बस इतना है देखते रहे न्यूज इंडिया नमस्कार